Hello everyone, welcome to HVS Studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में SSC CHSL exam की बात करेंगे। तो 25 May को जो थर्ड शिफ्ट हुई है उसके लिए जो भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हो सकते हैं आज हम उनको इस वीडियो में कवर करेंगे। ये सभी मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस रहेंगे, एग्जाम बेस्ड क्वेश्चंस हैं, आपकी आने वाली जो शिफ्ट्स रहेंगी उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जिन भी स्टूडेंट्स का थर्ड शिफ्ट में आज की थर्ड शिफ्ट में एग्जाम था वो सभी जिनको जो भी क्वेश्चन उनको याद हैं वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें, जिससे कि बाकी स्टूडेंट्स की मदद हो सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है।
Which was the first state to be formed on the basis of language after the adoption of the constitution? तो कॉन्स्टिट्यूशन जब हमने अडॉप्ट कर लिया था उसके बाद पहली स्टेट कौन सी बनी थी जो कि बनी थी लैंग्वेज के बेसिस पे? तो आप सबको पता होगा कि जो ये स्टेट बनाई गई थी लैंग्वेज के बेसिस पे बनाई गई थी, जिसमें अनशन किया गया था उसकी तो उसकी वजह से इस स्टेट को फॉर्म किया गया था। तो हमारा आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश जो स्टेट है ये लैंग्वेज के बेसिस पे बनाई गई थी कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट करने के बाद में। In which of the following year did the Cripps mission came to India? तो क्रिप्स मिशन भारत कब आया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1942। तो आप सबको पता होगा क्रिप्स जो थे एक ब्रिटिशर रहेंगे जो कि 1942 में इंडिया आए थे और उन्होंने ये बात कही थी कि इंडिया को एक सेपरेट कंट्री बना देना चाहिए। तो क्रिप्स मिशन लाया गया था 1942 में। Where India's largest statue of the reclining reclining Buddha is being installed recently? तो रिक्लाइनिंग बुद्धा का जो सबसे बड़ा स्टैचू है इंडिया के अंदर वो कहाँ पे इंस्टॉल किया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा बोध गया। तो बोध गया जगह है बिहार में, जहाँ पे जो गौतम बुद्ध थे उनके द्वारा एनलाइटमेंट नॉलेज की प्राप्ति करी गई थी, वहीं पे एक स्टैचू रहेगा जो कि गौतम बुद्ध का सबसे बड़ा स्टैचू है, उसको इंस्टॉल किया गया है। अगर आपसे ये पूछा जाए कि इंडिया का सबसे बड़ा स्टैचू कौन सा रहेगा तो आपको ध्यान रखना है कि स्टैचू ऑफ यूनिटी जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल से रिलेटेड रहेगा, 182 मीटर की इसकी हाइट रहेगी, ये लोकेटेड है गुजरात स्टेट में। और दूसरा जो रहेगा सबसे बड़ा स्टैचू वो भी सरदार वल्लभ भाई पटेल का ही रहेगा गुजरात स्टेट में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। For which field Sudarshan Sahu was awarded Padma Vibhushan award 2021? तो पद्म विभूषण अवार्ड जो दिया गया है 2021 में वो सुदर्शन साहू को दिया गया है। तो ये कौन सी फील्ड से रिलेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्ट। आर्ट जो फील्ड होती है उससे रिलेटेड रहेंगे सुदर्शन साहू। तो ये जो पद्म अवार्ड्स दिए गए थे 2021 में, इसकी सेपरेट वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगी। हर साल 26 जनवरी को रिलीज करे जाते हैं पद्म अवार्ड्स। तो 2022 के भी पद्म अवार्ड्स जो हैं वो रिलीज करे जा चुके हैं, उसकी भी सेपरेट वीडियो आपको चैनल पे जल्द ही प्रोवाइड कराई जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Where was the Indian International Science Festival 2021 held in the month of December? तो इंडियन इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल हुआ है 2021 का, जिसको कि आईआईएसएफ के नाम से भी जाना जाता है, दिसंबर के मंथ में। तो वो कहाँ पे हुआ था? तो हमारा आंसर हो जाएगा पानाजी। पानाजी जो कि कैपिटल है गोवा की, वहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था इंडियन इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2021 को। Difference between the prokaryotic and eukaryotic cell is that eukaryotic cells have. तो यूकैरियोटिक सेल और प्रोकैरियोटिक सेल में क्या डिफरेंस होता है? यूकैरियोटिक सेल के पास इनमें से गिवन ऑप्शंस में से क्या चीज़ प्रेजेंट होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। तो यूकैरियोटिक सेल डिफरेंट इसलिए होते हैं क्योंकि यूकैरियोटिक सेल्स के पास न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, एक ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है, जबकि प्रोकैरियोटिक सेल्स जो होते हैं उनके पास एक ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट नहीं होती। तो बस ये डिफरेंस होता है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल्स में।
अब अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं SSC CHSL exam 2022 के लिए एक्सपेक्टेड रिपीटेड क्वेश्चंस की हमने एक ई बुक लॉन्च करी है जो कि सिर्फ आपको थर्टी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। इंपॉर्टेंट क्यों रहेगी? क्योंकि हमारी टीम के द्वारा मोस्ट इंपॉर्टेंट जो 700 प्लस 700 से ज़्यादा एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आपके छाटे गए हैं आपके एग्जाम्स के लिए, जो एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, जिसमें कि जो 2021 का एग्जाम हुआ है आपका, उस पे बेस्ड जो क्वेश्चन है, जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, वो भी आपको एंड में प्रोवाइड कराए गए हैं। तो 24 मई से लेके 10 जून के बीच में जो आपका एग्जाम होगा उसके लिए ये जो ई बुक रहेगी बिल्कुल गेम चेंजर रहेगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट करके आपको प्रोवाइड कराए गए हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आपको पेज पे कुछ टाइम के लिए रुकना है, वहीं पे आपको फाइल मिल जाएगी, वो आपको डाउनलोड कर लेनी है। अगर आप डाउनलोड नहीं कर पाए किसी कारण की वजह से तो ये हमारी जीमेल आईडी, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा।
Pycnometer is an instrument use to measure the. तो पिक्नोमीटर जो होता है एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसकी मदद से इनमें से किस ऑप्शंस को मेजर किया जाता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा डेंसिटी। तो डेंसिटी को मेजर करने के लिए इंस्ट्रूमेंट का यूज किया जाता है, उसका नाम रहेगा pycnometer. Which of the following was the ancient capital of Vijayanagar empire? एक साउथ से रिलेटेड एक एम्पायर रहेगा विजयनगर एम्पायर। तो इसका एंशिएंट कैपिटल क्या थी, इसकी पुरानी कैपिटल क्या थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा हम्पी। हम्पी जो थी ये कैपिटल रहेगी विजयनगर एम्पायर की। Nalanda university was built by the ruler. Nalanda university जो है किसके द्वारा बनवाई गई थी? तो आपको पता होता है गुप्ता रूलर रहते हैं, कौन रहेंगे? तो कुमार गुप्त। कुमार गुप्त जो कि एक गुप्ता रूलर थे, इनके द्वारा डेवलप किया गया था, बनवाया गया था नालंदा यूनिवर्सिटी को। नालंदा यूनिवर्सिटी कहाँ पे लोकेटेड है? तो नालंदा यूनिवर्सिटी हो गई, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी हो गई, ये दोनों लोकेटेड हैं बिहार स्टेट में। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है।
The first Commonwealth Games held in Hamilton Canada in, तो हैमिल्टन कनाडा में पहले कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे, कौन से साल में हुए थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1930, 1930 में पहली बार कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे हैमिल्टन कनाडा में 1930 में। ईयर याद रखना है और आपको जगह भी याद रखनी है, कनाडा में हुए थे। तो और भी काफ़ी सारे जितने भी इंटरनेशनल अवार्ड्स होते हैं वो पहली बार कहाँ, वो पहली बार कब हुए थे, कहाँ पे हुए थे, ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। In which state of India is the Nanda Devi peak located? तो नंदा देवी माउंटेन या फिर नंदा देवी पीक कहाँ पे लोकेटेड है, कौन सी स्टेट में? तो हमारा आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। उत्तराखंड स्टेट में लोकेटेड है नंदा देवी माउंटेन या फिर नंदा देवी पीक। आपको ये भी पता होना चाहिए कि नंदा देवी पीक इंडिया की दूसरे नंबर की हाईएस्ट माउंटेन रहेंगी जो कि हिमालयन रेंजेस में प्रेजेंट है। अगर आपसे पहले पूछी जाए हाईएस्ट रेंज कौन सी है इंडिया की, तो आपको पता होगा कंचनजंगा हाईएस्ट पीक रहेंगी इंडिया की, दूसरे नंबर पर रहेगी नंदा देवी पीक जो कि पूरी तरीके से उत्तराखंड स्टेट में ही लोकेटेड है। With which of the following countries India shares the shortest border? तो इंडिया जो अपना बॉर्डर सबसे कम शेयर करता है वो कौन सी कंट्री के साथ करता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अफगानिस्तान। तो अफगानिस्तान के साथ इंडिया का 106 किलोमीटर का एक बॉर्डर लगता है और सबसे ज़्यादा जो शेयर करता है वो करता है वो करता है इंडिया बांग्लादेश के साथ। तो अफगानिस्तान के साथ भी जो इंडिया का बॉर्डर शेयर होता है वो पीओके का एरिया, वो पीओके का एरिया रहेगा 106 किलोमीटर का, जो कि अफगानिस्तान और इंडिया के बॉर्डर शेयर होते हैं। Which of the following hills are adjacent to Kanyakumari? तो कन्याकुमारी सदर्न मोस्ट इंडिया का एक पॉइंट रहता है, तो उसके एडजेसेंट एक हिल्स लोकेटेड है, उस हिल्स का नाम क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कार्डमम हिल्स। हमने कल की वीडियो में एक क्वेश्चन डिस्कस करा था कि कार्डमम हिल्स हो गई, कार्डमम के जो पहाड़ हैं जहाँ पे कार्डमम जो होता है, इलायची जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, और कैशू नट उसका लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन है? तो उसका आंसर था आपका केरला। तो केरला के और तमिलनाडु के बॉर्डर पे लोकेटेड है कार्डमम हिल्स। ज़्यादातर जो पार्ट आता है कार्डमम हिल्स का वो हिमाचल, वो केरला के अंदर आता है, तो इसलिए केरला में भी गुना, गिना जाता है आपको कार्डमम हिल्स को। अब कार्डमम हिल्स जो है कन्याकुमारी के एडजेसेंट रहेंगे, तो सदर्न मोस्ट अगर आपसे हिल पूछ लिया जाए कि इंडिया की सदर्न मोस्ट हिल कौन सी है, तो आपका आंसर हो जाएगा cardamom hill. Cardamom hill India की सदर्न मोस्ट हिल रहेंगी। अगर बाकी हिल्स आप देख सकते हैं, इनकी अगर बात करी जाए तो कार्डमम हिल्स आपको बता दिया हमने बॉर्डर पे है केरला और तमिलनाडु के। शेवरो हिल्स जो हैं ये कहाँ पे हैं? तो ये तमिलनाडु स्टेट में लोकेटेड है। नीलगिरी हिल्स अगर आपसे पूछा जाए तो ट्राई जंक्शन रहता है, तीन स्टेट्स जहाँ पे मिलती हैं वहाँ पे नीलगिरी हिल्स लोकेटेड है, मतलब तीन स्टेट्स में पार्ट आता है नीलगिरी हिल्स का। कौन कौन सी स्टेट है? तमिलनाडु, केरला और कर्नाटका, तीन स्टेट्स को कवर, तीन स्टेट्स में आता है नीलगिरी हिल्स। अनाईमलाई हिल्स जो हैं ये लोकेटेड है मेनली तमिलनाडु स्टेट में। ये आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ये कौन सी स्टेट में लोकेटेड है या फिर ये जो हिल्स हैं ये कहाँ पे लोकेटेड है।
Which constitutional amendment act has inserted the word cabinet in the constitution? तो कैबिनेट आपने सुना होगा, कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं, कैबिनेट होता है। तो कैबिनेट जो वर्ड ऐड किया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में वो कौन से अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट। तो फोर्टी फोर्थ चौवालीसवां जो अमेंडमेंट एक्ट लाया गया था उसके थ्रू कैबिनेट को ऐड किया गया था हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। फोर्टी सेकेंड आपसे काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। तो हमारा जो इंडियन प्रियम्बल है उसमें तीन वर्ड्स को ऐड किया गया था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू। कौन कौन से? तो सोशलिस्ट, सेकुलर और इंटीग्रिटी, ये तीन वर्ड्स रहेंगे जिनको कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया था। सबको ज़्यादातर पता होता है, इसलिए इस क्वेश्चन को नहीं लिया है हमने, कैबिनेट के क्वेश्चन को इसमें डाला है क्योंकि कैबिनेट का हर किसी को नहीं पता होगा, लेकिन फोर्टी सेकेंड का ज़्यादातर पूछा भी जाता है एग्जाम में और ज़्यादातर हर किसी को पता भी होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। When was the Lok Adalat established in India? Lok Adalat India में कब इस्टेब्लिश हुई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1982 में पहली बार इस्टेब्लिश किया गया था लोक अदालत को इंडिया में। Who founded the Sadharan Brahmo Samaj? तो साधारण ब्रह्मो समाज किसके द्वारा फाउंड किया गया? यहाँ पे आपसे ब्रह्मो समाज नहीं पूछा गया, यहाँ पे आपसे पूछा गया है साधारण ब्रह्मो समाज। तो ब्रह्मो समाज अलग रहेगा, साधारण ब्रह्मो समाज अलग रहेगा। साधारण ब्रह्मो समाज फाउंड किया गया था आनंद मोहन बोस के द्वारा। आनंद मोहन बोस भी पहले ब्रह्मो समाज से रिलेटेड थे, लेकिन इन्होंने इसको छोड़ दिया था। ब्रह्मो समाज को लीव करने के बाद इन्होंने कुछ टाइम बाद, कुछ साल बाद साधारण ब्रह्मो समाज को फाउंड किया था। अगर ब्रह्मो समाज आपसे पूछ लिया जाए किसके द्वारा फाउंड किया गया, तो राजा राम मोहन रॉय रहेंगे जिनके द्वारा ब्रह्मो समाज को फाउंड किया गया था। आपको ध्यान रखना है, ब्रह्मो समाज फाउंड किया था राजा राम मोहन रॉय ने, एग्जाम्स में पूछा जाता है। The meeting was organised in Jallianwala Bagh in protest against the arrest of. तो जलियांवाला बाग में एक मीटिंग चल रही थी, तो वो किसके अरेस्ट की वजह से वो वहाँ पे प्रदर्शन चल रहा था एक जलियांवाला बाग में। तो उसमें क्या था, जनरल डायर जो थे उनके द्वारा शूट का आदेश दे दिया गया था और जलियांवाला बास्कर, जलियांवाला बाग मैस्कर का जो इंसिडेंट हुआ था वो उसकी, उसी कारण की वजह से हुआ था। तो कौन लोग थे जिनकी वजह से जो लोग थे, जो इंडियंस थे, वो प्रोटेस्ट कर रहे थे जलियांवाला बाग में? तो हमारा आंसर हो जाएगा डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू। तो डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू जो थे इनको अरेस्ट कर लिया गया था ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। उसके खिलाफ जो इंडियन लोग थे वो प्रोटेस्ट कर रहे थे जलियांवाला बाग में, और जो जनरल डायर थे उस टाइम पे उनके द्वारा आदेश दिया गया था शूटिंग का लोगों को। वहाँ पे काफ़ी सारे लोग थे जिनको मार दिया गया था। और इनके अरेस्ट के बाद कुछ टाइम बाद महात्मा गांधी को भी अरेस्ट कर लिया गया था। ये एक इंसिडेंट होता है और इस इंसिडेंट से नाराज़ होकर काफ़ी सारे जो हमारे लीडर्स थे उनको जो पद दिया गया था वो सब उन्होंने पद जो थे वो वापस कर दिए थे। जैसे रविन्द्रनाथ टैगोर को सर बोला जाता है तो उन्होंने सर का पद जो था वो वापस कर दिया था। महात्मा गांधी ने भी अपना जो पद थे वो वापस कर दिए थे। तो काफ़ी सारे जो लीडर्स थे वो निराश हो गए थे इस इंसिडेंट के बाद और इन लोगों को जो पद दिए गए थे ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा वो इन्होंने वापस कर दिए थे। ये जो इंसिडेंट हुआ था ये 1919 का रहेगा और ये अमृतसर पंजाब में लोकेटेड है।
India has held first ever naval exercise Al Mohid Al Hind 2021 with which country? तो इंडिया ने एक अपनी पहली नेवल एक्सरसाइज करी है किसी कंट्री के साथ जिसका नाम रहेगा अल मोहिद अल हिंद 2021। तो वो कौन सी कंट्री रहेगी जिसके साथ इंडिया ने पहली एक्सरसाइज करी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया और इंडिया के बीच में पहली नेवल एक्सरसाइज हुई है जिसका नाम है अल मोहिद अल हिंद 2021। पहली रहेगी इसलिए इंपॉर्टेंट है। The first city in India to provide 24/7 hours of pure drinkable water through the tap. तो कौन सी सिटी है इंडिया की जिन्होंने जो टैप वाटर होता है प्योर ड्रिंकेबल वाटर उस 24 घंटे के लिए प्रोवाइड कराया गया है। टैप वाटर को जो है पूरा ड्रिंकेबल वाटर बना दिया गया है। आप टैप पे जाके वहाँ पे पानी पी सकते हैं, वो बिल्कुल प्योर वाटर होगा। तो वो कौन सी सिटी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पुरी। तो पुरी जो जगह है उड़ीसा में, वहाँ पे प्योर ड्रिंकेबल वाटर आपको दिया जा रहा है टैप के through. Who was the founder of land holders society Zamindari association 1838? तो लैंड होल्डर्स सोसाइटी या फिर जो जमींदारी एसोसिएशन है ये इस्टेब्लिश किया गया था 1838 में। किसके द्वारा इसको इस्टेब्लिश किया गया था या फाउंड किया गया था? तो आपका आंसर हो जाएगा द्वारकानाथ टैगोर। द्वारकानाथ टैगोर के द्वारा इस्टेब्लिश किया गया था या फाउंड किया गया था 1838 में लैंड होल्डर्स सोसाइटी या फिर जमींदारी एसोसिएशन को। Which river is the longest river in southern India, also known as Ganga of the South? तो गंगा ऑफ द साउथ के नाम से आप समझ गए होंगे, इंडिया की इंडिया की दूसरे नंबर की सबसे बड़ी रिवर रहेगी और पहले नंबर की साउथ की सबसे बड़ी रिवर है। कौन सी रिवर है? तो हमारा आंसर हो जाएगा गोदावरी रिवर। गोदावरी रिवर जो है इसको गंगा ऑफ द साउथ बोला जाता है। दूसरे नंबर की इंडिया की सबसे बड़ी रिवर है। पहली सबसे बड़ी रिवर हो जाएगी गंगा रिवर, उसके बाद गोदावरी रिवर जो कि साउथ में फ्लो करती है mainly. In which country is the Taklamakan desert located? तो टकलमकान डेजर्ट जो है ये कौन सी कंट्री में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा चाइना। तो चाइना में जो शिजियांग का एक एरिया रहेगा वहाँ पे लोकेटेड है टकलमका डेजर्ट। तो चाइना से काफ़ी ज़्यादा विवाद चल रहा है इंडिया का, तो उसी वजह से काफ़ी एक चर्चित विषय रहेगा। तो जितने भी चाइना से रिलेटेड क्वेश्चंस बन सकते हैं आप उनको तैयार कर लें। चाइना हो गया, पाकिस्तान हो गया, भूटान हो गया, नेपाल हो गया, श्रीलंका हो गया, म्यांमार हो गया, जो हमारी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं इनकी डिटेल्स आपको बिल्कुल पता होनी चाहिए। Which country recently organised the G seven summit 2021? तो 2021 में जो जी सेवन समिट हुआ है, जो ग्रुप ऑफ सेवन कंट्रीज का एक समिट हुआ है, वो किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा यूनाइटेड किंगडम। यूनाइटेड किंगडम के द्वारा इसको ऑर्गेनाइज किया गया था और यूनाइटेड किंगडम में भारत को भी आमंत्रित किया था इस समिट में।
Who won the men's single Australian Open tennis title 2022? तो मेन सिंगल का ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टाइटल जो जीता गया है 2022 का, वो किसके द्वारा जीता गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा राफेल नडाल। राफेल नडाल ने जीत लिया है ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टाइटल 2022 का। इन्होंने किसको हराया है? तो डैनियल मेड डैनियल मेडवेडेव को हरा दिया गया है इनके द्वारा। इससे पहले जो टाइटल था 2021 का वो नोवाक जोकोविक के द्वारा जीता गया था 2021 वाला। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which one is a renewable source of energy? इनमें से कौन सा एक रिन्यूएबल सोर्स है एनर्जी का? तो हमारा आंसर हो जाएगा सोलर एनर्जी। तो सोलर एनर्जी जो होती है, आपने देखा होगा सोलर पैनल्स होते हैं, उनके थ्रू जो सूरज से जो लाइट आती है उसके थ्रू जो एनर्जी डेवलप की जाती है वो एक रिन्यूएबल एनर्जी होती है और वो सोलर एनर्जी के रूप में काम करती है, जिनको कि बैटरीज में स्टोर किया जाता है। जो हमारा देश है वो काफ़ी एक बढ़ रहा है, 2025 या 2030 का लक्ष्य भी रखा गया है इंडिया के द्वारा रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ बढ़ने का। तो ये जो हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा solar energy. Which among the following is the sweetest sugar? तो स्वीटेस्ट शुगर इनमें से कौन सी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फ्रक्टोज। तो इनमें से चारों में से जो सबसे स्वीटेस्ट होता है, जो सबसे मीठा होता है, वो होता है fructose. Integrated circuits used in computer are made with which of the following? तो आप सबको पता ही है कि सेमीकंडक्टर्स जो होते हैं उनकी शॉर्टेज चल रही थी पीछे टाइम में, तो ये किस चीज़ के बने होते हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा सिलिकॉन। सिलिकॉन के बने होते हैं इंटीग्रेटेड चिप्स जो होती हैं, जो सेमीकंडक्टर्स होते हैं। अगर हम उनकी मेनली बात करें तो मोबाइल फ़ोन्स में, कंप्यूटर्स में, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स में जो ये चिप्स होती हैं, जो ये सेमीकंडक्टर्स होते हैं, इनका यूज़ किया जाता है। पीछे काफ़ी ज़्यादा शॉर्टेज आ गई थी इसकी देश के अंदर और भी काफ़ी सारी कंट्रीज़ में आ गई थी, तो सिलिकॉन के द्वारा इसको डेवलप किया जाता है। अब इंडिया ने एक पीएलआई स्कीम के थ्रू कंपनीज को आमंत्रण किया है कि हमारे देश के अंदर जो ये चिप्स होती हैं, जो सेमीकंडक्टर्स होते हैं, उनको डेवलप किया जाए। और अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि सेमीकंडक्टर सबसे ज़्यादा कहाँ पे प्रोड्यूस किए जाते हैं, कहाँ पे डेवलप किए जाते हैं, तो ताइवान कंपनी रहेगी, ताइवान कंपनी, उसके द्वारा करीबन 60% जो सेमीकंडक्टर्स होते हैं वो इकलौती ताइवान कंपनी के द्वारा डेवलप किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What does abbreviation LED stands for? LED की फुल फॉर्म क्या होती है? हमारा आंसर हो जाएगा light emitting diode. Light emitting diode full form है एलईडी की। Fundamental rights has been taken from the constitution of which country? Fundamental rights को हमने किस कंट्री से लिया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा United States of America. America के द्वारा फंडामेंटल राइट्स को हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया है। सोवियत यूनियन के द्वारा फंडामेंटल ड्यूटीज को ऐड किया गया है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में।
Which of the following year has been declared as international year of coarse millets और सीरियल्स बाय यूनाइटेड नेशंस? तो यूनाइटेड नेशंस ने कौन से साल को डिक्लेयर किया है इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स या फिर सीरियल्स के नाम से? तो हमारा आंसर हो जाएगा 2023। तो 2023 को डिक्लेयर किया गया है यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। What was the theme of the World Tourism Day 2021? 2021 में जो वर्ल्ड टूरिज्म डे था उसकी थीम क्या थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा tourism for inclusive growth. Tourism for inclusive growth जो थी ये थीम रही थी 2021 में वर्ल्ड टूरिज्म डे की। Who among the following Indian has won the Booker Prize? तो इनमें से कौन से भारतीय हैं जिनको बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया है? आप ऑप्शन देखते ही आप अरुंधति रॉय पे क्लिक करेंगे, अरुंधति रॉय पे आप अरुंधति रॉय को आप मार्क करेंगे, लेकिन आपको ये बात ध्यान रखनी है कि अरुंधति रॉय के साथ साथ बाकी दोनों ऑप्शंस जो हैं वो भी हमारे करेक्ट रहेंगे, ऑल ऑफ the above. तो अरुंधति रॉय को बुकर प्राइज मिल चुका है, किरण देसाई को मिल चुका है, अरविंद अडिगा को मिल चुका है। तीनों लोगों को सम्मान मिल चुका है बुकर प्राइज का, तीनों भारतीय रहेंगे। अगर इन तीनों की बात करी जाए कि इनको कौन सी बुक के लिए मिला है या फिर कौन से ईयर में मिला है, तो वो आप ध्यान रख सकते हैं। अरुंधति रॉय को सबसे पहले मिला था 1997 में God of small things book के लिए। किरण देसाई को 2006 में मिला था दी इनहेरिटेंस ऑफ लॉस के लिए। अरविंद अडिगा को 2008 में दिया गया है दी वाइट टाइगर बुक के लिए। तो इनकी बुक्स भी आपको ध्यान रखनी है, एग्जाम्स में पूछ ली जाती हैं। Instrument use to measure sound under the water. तो वाटर के अंडर साउंड जो होती है, जैसे कि ओशंस हो गए, सीज हो गई, उसमें जो, तो उसमें जो साउंड होती है उसको मेजर करने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का यूज किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा हाइड्रोफोन। जो सबमरीन होती है उनका मेनली पता लगाने के लिए हाइड्रोफोन का यूज किया जाता है वाटर के अंदर। Which of the following is the smallest national park of India? India का सबसे छोटा नेशनल पार्क कौन सा है? तो हमारा आंसर हो जाएगा साउथ बटन नेशनल पार्क, जो कि करीबन 5 किलोमीटर एरिया कवर करता है। कहाँ पे लोकेटेड है? तो अंडमान निकोबार आइलैंड पे ही लोकेटेड है। अंडमान निकोबार आइलैंड की अगर बात करी जाए तो करीबन 8-9 नेशनल पार्क्स हैं जो कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पे लोकेटेड है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। Single citizenship has been taken from the constitution of which country? तो हमारी कंट्री में आपको पता है कि सिंगल सिटीजनशिप का प्रावधान है। हमारी कंट्री में सिर्फ एक कंट्री की सिटीजनशिप आप रख सकते हैं। ये जो लिया गया है ये कहाँ से बोरो किया हमने? तो हमारा आंसर हो जाएगा ब्रिटेन। तो ब्रिटेन के द्वारा, ब्रिटेन की तरफ, ब्रिटेन के कॉन्स्टिट्यूशन से हमने लिया है सिंगल सिटीजनशिप को।
Which country will host the Asian Games 2022? 2022 में एशियन गेम्स होंगे, कौन होस्ट करेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा होंगझोउ, चाइना। चाइना में एक जगह रहेगी होंगझोउ, वहां पे होंगे एशियन गेम्स 2022 के। अगर एशियन गेम्स की बात करी जाए तो 2026 में होंगे, इसके बाद वो होंगे एची नगोया जापान में। 2030 के होंगे एशियन गेम्स दोहा कतर के अंदर। 2034 में होंगे Asian Games Riyadh Saudi Arabia के अंदर। चार साल के गैप में एशियन गेम्स को ऑर्गेनाइज करा जाता है। Who is the new chairperson of the Railway Board of India appointed on 1 January 2022? तो रेलवे बोर्ड ऑफ इंडिया के नए चेयरमैन चुने गए हैं 1 जनवरी 2022 से, जिनका कार्यकाल स्टार्ट हो रहा है, तो उनका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विनय कुमार त्रिपाठी। विनय कुमार त्रिपाठी को चुना गया था रेलवे बोर्ड ऑफ इंडिया का chairman. Which state government recently launched the Go Green scheme? Go Green scheme को किसने लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा गुजरात स्टेट। गुजरात स्टेट ने लॉन्च किया था गो ग्रीन स्कीम को। स्कीम्स की वीडियो आप जरूर ध्यान रखें, एक सेपरेट वीडियो है, आप उसको देख सकते हैं। Who is the author of the book Sunrise over Ayodhya Nationhood in our Times? तो सनराइज ओवर अयोध्या जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई? तो हमारा आंसर हो जाएगा सलमान रुश्दी। यहाँ पे हमारा ऑप्शन गलत हो गया है, सलमान रुश्दी नहीं रहेंगे, यहाँ पे रहेंगे सलमान खुर्शीद। सलमान खुर्शीद अलग हैं और सलमान रुश्दी अलग हैं। तो सलमान खुर्शीद के द्वारा बुक को लिखा गया है Sunrise over Ayodhya Nationhood in our Times. तो आप ध्यान रखें कि सलमान खुर्शीद आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who is the chairman of the Securities and Exchange Board of India? तो सेबी जो है Securities and Exchange Board of India, जो भी म्यूचुअल फंड्स और स्टॉक्स को जो रेगुलेट करता है इंडिया में, वो रहेगा Security Exchange Board of India. इसके करंट टाइम में चेयरमैन कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अजय त्यागी। अजय त्यागी को चेयरमैन चुना गया है सेबी का। Simbex 21 is a exercise organised between India and, तो सिम्बेक्स 21 एक एक्सरसाइज रहेगी, मिलिट्री एक्सरसाइज रहेगी, किस किस के बीच में ऑर्गेनाइज करी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा इंडिया एंड सिंगापुर। इंडिया और सिंगापुर के बीच में ऑर्गेनाइज किया गया है सिम्बेक्स एक्सरसाइज को। एस से हो जाएगा सिंगापुर, आई से हो जाएगा इंडिया और ई एक्स से हो जाएगा exercise. Who was the flag bearer of the Indian contingent in the Tokyo Paralympic on 24 August 2021? तो 24 अगस्त 2021 को टोक्यो पैरालंपिक जो थे वो स्टार्ट हुए थे, तो उस टाइम पे फ्लैग बियरर कौन था इंडिया की तरफ से? जो इंडिया का फ्लैग लेके जिसने टोक्यो ओलंपिक की स्टार्ट करी थी इंडिया की तरफ से, वो कौन थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा टेकचंद। टेकचंद जो है एक इंडिया के प्लेयर रहेंगे टोक्यो पैरा ओलंपिक की, जिनके द्वारा फ्लैग बियरर रहेंगे, जिनके द्वारा टोक्यो पैरा ओलंपिक में फ्लैग को बियर किया गया था इंडिया की तरफ से। मरियप्पा थंगावेलु जो थे ये इससे पह-, इनसे पहले ये फ्लैग बियरर चुने गए थे, लेकिन कोरोना वायरस के कुछ इशू की वजह से इनको बदल दिया गया था टेकचंद से।
Nobel Prize was started in which of the following year? Nobel Prize कौन से स्टार्ट, कौन से ईयर में स्टार्ट हुआ था? हमारा आंसर हो जाएगा 1901 में स्टार्ट कर दिया गया था देना नोबेल प्राइज को। Hawa Mahal was built by whom in 1799? 1799 में स्टैब्लिश किया गया था, बनाया गया था हवा महल को। कहाँ पे लोकेटेड है? जयपुर सिटी में, जो कि है राजस्थान में। तो हवा महल जो बनाया गया किसके द्वारा बनवाया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा महाराजा सवाई प्रताप सिंह। महाराजा सवाई प्रताप सिंह के द्वारा डेवलप किया गया था, बनवाया गया था हवा महल को। Who is the author of the recently launched book Sir Syed Ahmad Khan Region Religion and Nation? तो Region Religion and Nation Sir Syed Ahmad Khan, ये बुक किसके द्वारा लिखी गई? तो हमारा आंसर हो जाएगा शैफी खिदवी। शैफी खिदवई के द्वारा इस बुक को लिखा गया है, जिसका टाइटल आपको ध्यान रखना है, सर सैयद अहमद खान से रिलेटेड बायोग्राफी, उनसे रिलेटेड एक बुक रहेगी। What is the another name of green algae? Green algae का दूसरा नाम क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा क्लोरोफाइटा। क्लोरोफाइटा जो है ये दूसरा नाम रहेगा ग्रीन एल्गाई का। तो क्लोरोफाइटा जो होता है ग्रीन एल्गाई हो जाएगा। अगर आपसे रोडोफाइटा पूछ लिया जाए कि रोडोफाइटा जो होता है ये किसका अनदर नेम होता है, साइंटिफिक नेम होता है, तो आपका आंसर हो जाएगा रेड एल्गाई का। ये हो जाएगा रेड एल्गाई का, ये हो जाएगा ग्रीन एल्गाई का। और आपसे आपका फोटो अगर आपसे फाइयोफाइटा पूछ लिया जाए तो फाइयोफाइटा जो होता है ये ब्राउन एल्गाई का नाम हो जाएगा। जेंदोफाइटा अगर आपसे पूछा जाए X A N T H O phyta, तो वो येलो ग्रीन एल्गाई का हो जाएगा। अगर आपसे पायरोफाइटा पूछा जाए तो वो हो जाता है फायर एल्गाई का। तो ये भी आपको याद रखने हैं। और जो ये रहेगा क्रिजोफाइटा, ये किसका हो जाएगा? तो ग्रीन ब्राउन एल्गाई का होता है क्रिजियोफाइटा, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Where is the headquarter of International Hockey Federation located? तो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लॉसेन स्विट्जरलैंड। लॉसेन स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर लोकेटेड है इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का। तो जितनी भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको आप ज़रूर ध्यान रखें, उनका हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है, उनके करंट टाइम में हेड कौन है और वो कब इस्टेब्लिश की गई थी। ये आपसे तीन क्वेश्चंस होते हैं जो कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से ज़्यादातर पूछे जाते हैं। What is the name of the Lal Bahadur Shastri grave site? तो लाल बहादुर शास्त्री की जो ग्रेव है, जो ग्रेव साइट है, उसका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विजय घाट। और ये विजय घाट जो है ये लोकेटेड है दिल्ली में। अगर जो हमारे और लीडर्स रहेंगे, अगर उनकी बात करी जाए कि उनकी ग्रेव जो है वो कहाँ पे लोकेटेड है, तो वो भी आपको पता होनी चाहिए। जैसे महात्मा गांधी की जो ग्रेव है वो लोकेटेड है राजघाट दिल्ली में। जहाँ पे आपको ऑप्शन, जहाँ पे आपको सिटी नहीं दी गई है वो सब लोकेटेड है दिल्ली में। चौधरी चरण सिंह की जो ग्रेव है वो लोकेटेड है किसान घाट पे। राजीव गांधी की रहेगी वीर भूमि पे। जवाहरलाल नेहरू की ग्रेव है शांति वन दिल्ली में। इंदिरा गांधी की रहेगी शक्ति स्थल दिल्ली में। मोरारजी देसाई की ग्रेव है अभय घाट अहमदाबाद में। राजेंद्र प्रसाद जो कि पहले प्रेसिडेंट थे इंडिया के, उनकी ग्रेव लोकेटेड है महाप्रयाण घाट पटना में।
डॉक्टर बी आर अंबेडकर की ग्रेव रहेगी चैत्या भूमि दादर में। शंकर दयाल शर्मा की रहेगी कर्म भूमि दिल्ली में। तो ये सब ग्रेव्स रहेंगी इनकी जो कि कहाँ कहाँ पे लोकेटेड हैं ये आपको बताई गई हैं। Gerd Muller passed away recently in August 2021, he was related to which sport? तो गर्ड मुलर जिनका हाल ही में निधन हो गया है, अगस्त 2021 में इनकी डेथ हो गई है, तो ये कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा फुटबॉल। फुटबॉल स्पोर्ट से रिलेटेड थे Gerd Muller. Who has been named as a recipient of the prestigious Lokmanya Tilak National Award 2021? तो लोकमान्य तिलक नेशनल अवार्ड 2021 से किसको सम्मानित किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा साइरस पूनेवाला। साइरस पूनेवाला कौन रहेंगे? तो इंडिया की सबसे बड़ी जो वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग मैन्युफैक्चरर एक कंपनी रहेगी वो सीरम। तो सीरम जो कंपनी है उसके फाउंडर रहेंगे साइरस पूनेवाला, और अदार पूनेवाला जो है ये करंट टाइम में सीईओ रहेंगे सीरम इंस्टीट्यूट के। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो साइरस पूनेवाला को लोकमान्य तिलक नेशनल अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने अभी तक हमारी ई बुक्स को बाय नहीं किया है तो हमारी चार ई बुक्स रहेंगी, चारों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप चारों ई बुक्स को लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके बाय कर सकते हैं। Thank you everyone.